Hello students, good morning. Today subject English, chapter number first और chapter name dictation. Dear student, today जो टॉपिक है, जो आज का कार्य है, आज का होमवर्क है, वो है name of days. Name of days यानी दिनों के नाम आपने राइट करने हैं। जो सप्ताह में जो दिन होते हैं वो होते हैं सेवन डेज। सेवन डेज है जो उनके नेम मैंने राइट किए हैं, आपको लर्न करने हैं वेडनेसडे तक। संडे और मंडे मैंने पहले आपको राइट करवा दिए थे एंड ट्यूसडे वेडनेसडे आपने आज राइट भी करने हैं और लर्न भी करने हैं। तो यहाँ पे ध्यान से देखें, S U N D A Y Sunday, M O N D A Y Monday. Sunday means होता है रविवार और मंडे मीन्स होता है सोमवार। डियर स्टूडेंट्स, मैंने आपको पीछे जो video भेजी थी उस पे मैंने आपको बताया था कि ये जो D A Y, D A Y है, ये जो सेवन डेज हैं उन सब के पीछे लगेगा। तो आपने क्या करना है, नेक्स्ट करना है मंगलवार, बुधवार, यानी इनकी आपने English राइट करनी है और लर्न करनी है। सो ऐसे है T U E S plus D A Y, D A Y सभी के पीछे आएगा, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। T U E S D A Y Tuesday, Tuesday means मंगलवार, ट्यूज में से मंगल, डे मीन्स वार। W E D N E S Wednes होता है बुध और डी ए वाई वार, वेडनेसडे बुधवार। तो यहाँ पे तो मैंने आपको लर्न करने का आसान तरीका बताया है कि ये D A Y, D A Y है, इनके पीछे आपने इतना याद करना है ये वाला। नेक्स्ट आपने कैसे राइट करना है, T U E S D A Y, T U E S D A Y, T U E S D A Y. इसी तरह यहाँ पे वेडनेसडे, वेडनेसडे, वेडनेसडे। तो डियर स्टूडेंट्स, I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आपने ऐसे ही नोटबुक में राइट करना है और इसको लर्न करना है। Okay, God bless you.